आज के वीडियो में दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे लेफ्ट साइड में है HF 100 और दूसरी तरफ है HF Deluxe का सेल्फ स्टार्ट। और बताना चाहूंगा इन दोनों बाइक में हमारे Jamshedpur में करीब On Road Price पे नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ का फर्क है। तो चलिए जानते हैं कि इन दोनों बाइक के Features में आपको क्या फर्क देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ से वीडियो की शुरुआत करते हैं और एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gear Update में। और आज के वीडियो के लिए जैसा कि आप सभी देख रहे हो मैं आया हूँ यूनियन बाइक हीरो में। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। वीडियो की शुरुआत में दोस्तों इन दोनों बाइक के पहले Variant और On Road Price की बात करते हैं। आपको बताना चाहूंगा अगर आप HF Deluxe लेना चाहते हो तो इस बाइक में आपको टोटल चार Variant मिलता है। एक है ऑल ब्लैक, दूसरा है किक स्टार्ट, तीसरा है सेल्फ स्टार्ट और चौथा है i3S। और अभी हमारे सामने जो बाइक खड़ा है HF Deluxe का सेल्फ स्टार्ट Variant है और इसका हमारे Jamshedpur का On Road Price है eighty three thousand nine hundred sixteen rupees. और आप अगर दोस्तों HF 100 इस बाइक को लेना चाहते हैं तो इस बाइक का हमारे Jamshedpur का On Road Price है seventy four thousand one hundred forty rupees. इन दोनों बाइक का दोस्तों On Road Price से आपको जानकारी हो चुकी है कि HF 100 से HF Deluxe self start करीब नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ महंगा है। तो चलिए दोनों के Features की बात करते हैं। सबसे पहले HF 100 के कंसोल पे ध्यान दीजिए, आप देख रहे हैं आपको ये एनालॉग कंसोल मिल रहा है कुछ इस तरह का। यही सेम सेटअप आपको HF Deluxe में भी मिलता है। आप देखिए दोनों में कोई फर्क नहीं है। मैं थोड़ा सा पीछे हटता हूँ, आपको दोनों का कंसोल नजर आ रहा है। अब फर्क क्या है, अगर आप HF Deluxe लेते हैं तो बाइक के हैंडल बार में आपको क्रोम फिनिश का हैंडल बार मिल रहा है। साथ ही जहां हैंडल बार टाइट किया जाता है यहाँ पर हीरो का लोगो के साथ हीरो लिखा आपको नजर आता है। HF 100 में आप देख रहे हैं हैंडल बार आपको ब्लैक कलर के पेंट से पेंट किया हुआ मिल रहा है। और आप देखिए जहां हैंडल बार टाइट होता है यहाँ पर कोई भी हीरो का लोगो या हीरो लिखा नहीं गया है। साथ ही आप सभी जान रहे हैं कि HF 100 में आप देख रहे हैं यहाँ पर सेल्फ स्टार्ट आपको नहीं मिलता है। HF Deluxe self start में आपको कुछ इस तरह का सेल्फ स्टार्ट लगा नजर आएगा। लेफ्ट राइट के हैंडल बार में आप देखेंगे यहाँ पर आपको high beam low beam switch के साथ टर्न सिग्नल, इंडिकेटर स्विच और हॉर्न मिलता है HF Deluxe में। और यही सेम सेटअप आपको HF 100 में भी मिल जाता है, जैसा कि आप सभी को नजर आ रहा है। अब बात करते हैं इन दोनों बाइक के फ्यूल tank capacity की। आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप HF 100 ले रहे हैं तो इस बाइक के फ्यूल टैंक में आपको 9.1 लीटर कैपेसिटी मिलता है। अगर आप HF Deluxe लेते हैं तो इस बाइक में आपको 9.6 लीटर कैपेसिटी मिलता है। मतलब कि HF Deluxe का फ्यूल टैंक HF 100 से 0.5 मतलब कि सिर्फ हाफ लीटर बड़ा है। सीट पे ध्यान दीजिए, आप देख रहे हैं दोनों बाइक में एक सिंगल पीस में काफी लार्ज एंड कंफर्टेबल सीट मिलता है। मैं थोड़ा सा आपको साइड होकर भी दिखा देता हूँ। आप देखिए दोनों का सीट सेम दिख रहा है। और बताना चाहूंगा इन दोनों बाइक का जो सीट हाइट है दोस्तों 805 mm है। तो आपका हाइट अगर 5 फीट 4 इंच भी होगा तो आप इन दोनों में से किसी भी बाइक को लेके बहुत ही आराम से राइड कर पाएंगे। अब फर्क है तो ग्रैब बार में आप अगर HF 100 ले रहे हैं तो आप देखिए आपको इस बाइक में मेटल का कुछ इस तरह का दिखने वाला ब्लैक पेंट से पेंट किया ग्रैब बार मिलता है। आप अगर HF Deluxe लेते हैं तो इसमें आपको सिल्वर कलर का कास्ट आयरन मटेरियल का ग्रैब बार मिलता है। और दोनों के ग्रैब बार में क्या फर्क है आपको नजर आ रहा है।
और दोनों ही बाइक का दोस्तों अगर आप टेल लैम्प पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं दोनों बाइक का जो टेल लैम्प का डिजाइन है सेम है, दोनों में आपको नॉर्मल बल्ब मिलता है। और टर्न सिग्नल इंडिकेटर पे भी ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं ये है Hf Deluxe का टर्न सिग्नल इंडिकेटर, आप देख रहे हैं ये फ्लेक्सिबल नहीं है। और यही सेम इंडिकेटर आपको HF 100 में भी मिलता है और आप देखिए यहाँ पर ये भी फ्लेक्सिबल नहीं है। और दोनों ही बाइक के टेल लैम्प के नीचे एक रिफ्लेक्टर के साथ नंबर प्लेट लगाने की जगह दी गई है। यहाँ भी आएंगे तो आप देखिए टेल लैम्प के नीचे एक रिफ्लेक्टर के साथ नंबर प्लेट लगाने की जगह दी गई है। और आप देखिए दोनों का जो मडगार्ड है इसका भी डिज़ाइन बिल्कुल सेम है। अब एग्जॉस्ट की तरफ चलते हैं। अगर आप HF 100 ले रहे हैं तो इस बाइक का एग्जॉस्ट आपको ब्लैक फिनिश में मिलता है। और आप देख रहे हैं इसके ऊपर जो मफलर कवर लगा है ये भी दोस्तों मेटल का है मगर ब्लैक फिनिश में है। आप अगर Hf Deluxe लेते हैं तो इस बाइक का एग्जॉस्ट आपको भले ही ब्लैक कलर में मिल रहा है मगर इसके ऊपर जो मफलर कवर है वो आपको मेटल का क्रोम फिनिश में मिलता है। दोनों ही एग्जॉस्ट आप एक साथ देख पा रहे हैं, आपको नजर आ रहा है। अब सस्पेंशन पे ध्यान देते हैं। आप देखिए अगर आप Hf Deluxe ले रहे हैं तो बाइक में आपको two step adjustable spring loaded hydraulic type suspension मिलता है। और आप देख रहे हैं सस्पेंशन के ऊपर में ये वाला एक कवर लगा हुआ है। अगर आप HF 100 ले रहे हैं तो आप देखिए इसके रियर सस्पेंशन में आपको यहाँ पर कवर लगा हुआ नहीं मिलता जैसा Hf Deluxe में आपने देखा। और इसमें भी आपको two step adjustable spring loaded hydraulic type suspension मिलता है। अब रियर व्हील की बात करते हैं। आप देख रहे हैं HF 100 में आपको ब्लैक फिनिश 18 इंच का व्हील मिल रहा है, जिसमें आप देखिए दो पचहत्तर अठारह का ट्यूब टाइप टायर मिलता है। ट्यूब टाइप मैं आपको दिखाता हूँ, आप देखिए यहाँ है इसमें ट्यूब टाइप टायर आपने देखा। और इसके रियर ब्रेक में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिल रहा है। Hf Deluxe की तरफ आए तो आप देखें यहाँ पर आपको सिल्वर कलर का 18 इंच का व्हील मिल रहा है। और आप देखिए इसका टायर साइज है रियर में 80 बाई 100 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर मिलता है, आपको नजर आ रहा है ये है इसका ट्यूबलेस टायर वाला वॉल। और इसके भी रियर में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिल जाता है। और आप सभी दोस्तों अभी इन दोनों बाइक को फ्रंट से देख रहे हैं और आप देख रहे हैं दोनों का फ्रंट से लुक देखने में आपको बिल्कुल सेम नजर आता है, मगर यहाँ थोड़ा बहुत फर्क है, मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप दोनों बाइक का रियर और मिरर देख लीजिए। आप देख रहे हैं दोनों का डिजाइन सेम है। HF 100 के हेडलैम्प की तरफ आते हैं, आप देख रहे हैं इसमें आपको 35 बाई 35 वाट का हेलोजन बल्ब मिलता है। साथ ही इसका जो हेडलैम्प वाइजर है उसके सेंटर में हीरो का एच आपको स्टिकर में लगा मिलता है। साथ ही आप देखिए वाइजर के साइड में आपको कोई भी ग्राफिक लगा नजर नहीं आएगा। वहीं अगर आप Hf Deluxe लेते हैं तो इस बाइक के भी हेडलैम्प में आपको 35 बाई 35 वाट का हेलोजन बल्ब मिल रहा है। और इसका जो हेडलैम्प वाइजर है आप देख रहे हैं इसके सेंटर में आपको क्रोम में हीरो का एच थ्री डी लोगो में लगा मिल रहा है। और इसके वाइजर के साइड में आप देखेंगे आपको ग्राफिक लगा मिलता है। और दोनों का जो टर्न सिग्नल इंडिकेटर का डिजाइन है ये है।
Hf Deluxe का टर्न सिग्नल इंडिकेटर, ये है HF 100 का टर्न सिग्नल इंडिकेटर। आप देख रहे हैं दोनों का डिज़ाइन बिल्कुल सेम है। साथ ही आप देख रहे हैं दोनों बाइक के फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क मिल रहा है। और मैं दोनों बाइक का अगर मडगार्ड दिखाऊं साइड से तो आप देख रहे हैं दोनों का जो मडगार्ड का डिज़ाइन है ये भी बिल्कुल सेम है। और मडगार्ड में आप देख रहे हैं साइड में नीचे की तरफ में दोनों में रिफ्लेक्टर आपको लगा मिलता है। अलॉय व्हील की बात करें, Hf Deluxe में आपको सिल्वर कलर का 18 इंच का अलॉय व्हील मिल रहा है। और आप देखिए यहाँ पर आपको 80 बाई 100 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर मिलता है। साथ ही इसके फ्रंट में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिल रहा है। वहीं अगर आप HF 100 ले रहे हैं तो इसके फ्रंट में आपको 18 इंच के अलॉय व्हील में आपको दो पचहत्तर अठारह का ट्यूब टाइप टायर मिलता है। और इसके भी फ्रंट में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है। और साथ ही बताना चाहूँगा इन दोनों बाइक में दोस्तों ब्रेकिंग सिस्टम में आपको IBS इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। HF 100 में दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको साड़ी गार्ड के साथ लेडीज फुटरेस्ट और इस बाइक में आपको फुल कवर्ड प्लास्टिक मटेरियल का चेन कवर मिलता है। वहीं अगर आप Hf Deluxe लेते हैं तो इस बाइक में भी आपको साड़ी गार्ड लेडीज फुटरेस्ट आपको कंपनी फिटेड मिल रहा है। और इस बाइक का भी आप चेन कवर देखिए आपको फुल कवर्ड प्लास्टिक मटेरियल का मिलता है। अब फर्क क्या है, अगर आप Hf Deluxe ले रहे हैं तो इस बाइक में आप देखिए आपको क्रोम फिनिश में गियर लीवर मिलता है। आप HF 100 लेंगे तो आप देखिए यहाँ पर गियर लीवर आपको ब्लैक कलर के पेंट से पेंट किया हुआ मिलता है। और HF 100 में भी आपको साइड स्टैंड इंजन का टप स्विच मिलता है और Hf Deluxe में भी आपको साइड स्टैंड इंजन का टप स्विच मिल जाता है। और अब हम दोस्तों इन दोनों ही बाइक के ग्राफिक पे ध्यान देते हैं। आपके सामने में खड़ा है अभी बाइक Hf Deluxe और आप देख रहे हैं आपको कुछ इस तरह का ग्राफिक इस बाइक में लगा मिलता है। ध्यान दीजिए इस बाइक के वाइजर पे आपको ग्राफिक लगा मिल रहा है, फ्यूल टैंक पे ग्राफिक लगा मिल रहा है, साइड पैनल पे आप देख रहे हैं ग्राफिक लगा है और इसके टेल लाइट पैनल पे भी आप देख रहे हैं ग्राफिक आपको लगा मिलता है। वहीं आप अगर HF 100 ले रहे हैं तो आप देखिए इसके हेडलैम्प वाइजर पे ग्राफिक नहीं है, इसके फ्यूल टैंक पे और साइड पैनल पे आपको ग्राफिक नजर आएगा। वहीं इसके टेल लाइट पैनल पे देखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर इसमें ग्राफिक आपको लगा नहीं मिलता है। और इन दोनों बाइक के दोस्तों इंजन में आपको 97.2 सीसी का 4 stroke 2 valve single cylinder air cooled engine मिलता है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर 7.91 bhp का पावर और मैक्सिमम टॉर्क 8.05 Nm का टॉर्क मिलता है, जिसके साथ दोनों ही बाइक के ट्रांसमिशन में 4 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ फ्यूल सप्लाई सिस्टम में फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम और स्टार्टिंग में दोनों में आपको Hf Deluxe में मिल जाता है किक स्टार्ट के साथ सेल्फ स्टार्ट और HF 100 में मिलता है सिर्फ किक स्टार्ट। Hf Deluxe लेने से आपको एक और फायदा होता है कि इस बाइक में आपको जो ये क्रोम फिनिश में मेटल का जो लेग गार्ड आप देख रहे हैं ये आपको कंपनी फिटेड लगा हुआ मिलता है, इसे आपको अलग से एसेसरीज में लगवाना नहीं पड़ता है। अगर आप HF 100 लेते हैं तो दोस्तों इस बाइक में आप जो ये ब्लैक पेंट से पेंट किया हुआ लेग गार्ड देख रहे हैं ये आपको एसेसरीज में इस बाइक में लगवाना पड़ेगा।
और आप अगर दोस्तों इन दोनों में से किसी भी बाइक को लेते हैं तो आपको बताना चाहूँगा इन दोनों बाइक में आपको हीरो का अपना एक्सेंस टेक्नोलॉजी मिलता है, जिसे बाइक में आपको ऑल वेदर इजी स्टार्ट मिल जाता है, इंस्टेंट पिकअप मिलता है और बेटर पुलिंग पावर भी मिल जाता है।
और इन दोनों ही बाइक का दोस्तों ground clearance 165 mm है, HF 100 का कर्व वेट 109 kg है, HF Deluxe का कर्व वेट 110 kg है, तो 1 kg का फर्क है दोनों में। और कौन सा बाइक किन के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा बता देता हूँ। अगर आप HF Deluxe bike लेना चाहते हैं, इस बाइक को आप फैमिली के साथ यूज़ करना चाहते हैं, आप एक डिलीवरी बॉय का काम करते हैं, या फिर आपका कोई छोटा मोटा बिजनेस है जिसमें काफ़ी सारा सामान पीछे बाइक में बांधना पड़ता है और शॉप टू शॉप या डोर टू डोर आपको पहुंचाना होता है, तो उन सभी के लिए HF Deluxe self start काफ़ी बेहतर रहेगा, क्योंकि जब सामान पीछे बाइक में बांधा रहेगा तो बाइक में अगर आप किक मारेंगे तो बाइक थोड़ा अनबैलेंस होता है, तो सेल्फ रहने से आपके लिए बेहतर रहेगा। और HF 100 उनके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा जो सिर्फ अपने फैमिली के साथ बाइक यूज़ करना चाहते हैं, या फिर वो कहीं बाहर शहर वगैरह में काम करते हैं और गांव देहात में रहते हैं, जो छुट्टियों पे आते हैं अपने घर, तब उन्हें अपने बाइक की ज़रूरत पड़ती है या याद आता है कि मेरे पास भी एक बाइक होना चाहिए, तो उनके लिए मैं बोलूँगा कि HF 100 काफ़ी बेहतर रहेगा, क्योंकि आपको सिर्फ कभी कभी बाइक यूज़ करना और किक भी आप मार लेंगे तो उसे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। तो आज के वीडियो से आपको इन दोनों बाइक के Features में क्या फ़र्क है इसकी पूरी जानकारी मिल चुकी है। तो आप अगर अपने और अपने फैमिली के यूज़ के लिए, फिर से बोल रहा हूँ, कोई भी एक बाइक लेना चाहते हैं इन दोनों में से, तो आप आज ये यूनियन बाइक हीरो में शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। साथ ही मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल में कर दीजिएगा, ताकि इसी तरह के और नई वीडियो आप तक पहुंच सके। और बात रहेगी लास्ट में Mileage की, तो बताना चाहूँगा इन दोनों बाइक को अगर आप लेते हैं इको स्पीड में, सिंगल राइड में आराम से राइड करेंगे तो दोनों बाइक में आपको 60 65 प्लस का Mileage जरूर देखने को मिलेगा। और बताना चाहूँगा कि HF Deluxe का मैं काफ़ी टाइम Mileage टेस्ट कर चुका हूँ, आपको मेरे चैनल में इस बाइक का city mileage test, highway mileage test video मिल जाएगा। तो आप जब भी फ्री होंगे तो इन दोनों वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन में लिंक दे दूंगा। फ्री होंगे तो वीडियो आप देख लीजिएगा। और बाइक के बारे में कोई और जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोस्तों कमेंट कर कर भी पूछ सकते हैं।